हेलो, मैं जीपी दुबे आप लोगों को ITI icon चैनल में स्वागत करता हूँ। आज मैं आप लोगों को ITI के ट्रेड फीटर एंड इलेक्ट्रीशियन यानी फीटर इलेक्ट्रीशियन दोनों ट्रेड के subject workshop calculation and science का टॉपिक या चैप्टर ऊष्मा एवं तापमान यानी Heat and Temperature के टॉपिक के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। अतः इस वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें और वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल ITI icon को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करें। तो देखिए, आज पढ़ा रहे हैं मोड ऑफ हीट ट्रांसफ़र यानी ऊष्मा रूप स्थानांतरण के प्रणाली। तो इसमें पहला कंडक्शन के बारे में पढ़ा रहे हैं, दूसरा कन्वेक्शन है और तीसरा रेडिएशन है। देखिए, ये कंडक्शन हो रहा है, ये कन्वेक्शन है, ये रेडिएशन है और ये कन्वेक्शन है और ये कंडक्शन है और ये रेडिएशन है। ये चीज़ देख रहे हैं, इसका ये फिगर के द्वारा दिखाया जा रहा है। देखिए, ये कंडक्शन का उदाहरण है जिसमें देखिए ये इसे हीट किया जा रहा है, ये आपका आग के द्वारा ये कंडक्शन कहला रहा है। देखिए, इस प्रणाली यानी मोड में गर्माहट किसी ठोस वस्तु या पदार्थ के माध्यम द्वारा स्थानांतरण यानी ट्रांसफ़र की जाती है। जब भी किसी ठोस पदार्थ को गर्म किया जाता है तो उसके अंदर के अणु यानी मॉलिक्यूल्स एवं परमाणु कांपते हैं और आपस में टकराते हैं एवं धीरे-धीरे अपने ठिकानों से हटने लगते हैं और इस तरह ऊष्मा की प्रवाह एक जगह से दूसरे जगह तक हो जाती है। दूसरा ये कन्वेक्शन देखिए, यहाँ एक गुब्बारा दिखाया जा रहा है, एक गुब्बारा दिखाया जा रहा है जो हवा में उड़ रहा है और ये कन्वेक्शन का ये उदाहरण दिखाई दे रहा है जो कि एक केटली है और ये इसे यहाँ देखिए कन्वेक्शन है, कर, कन्वेक्शन करंट है और यहाँ हॉट, हॉटलेस, यहाँ वाटर राइजेस है। यहाँ देखिए इस प्रणाली में गर्माहट किसी तरल या गैस जैसी वस्तु के माध्यम द्वारा स्थानांतरण यानी ट्रांसफ़र की जाती है। जैसे अगर किसी पतीले से पानी गर्म की जाए तो पतीले के पानी के सबसे निचले परत के अणु गर्म होंगे और फिर उनका घनत्व कम होने लगेगा, जिसके कारण वो ऊपर की ओर आ जाएँगे और ऊपर के अणु जिनके घनत्व अधिक हैं वो नीचे की ओर आ जाएँगे। यह प्रक्रिया लगातार दोहराती रहेगी और पतीले का पानी गर्म होना शुरू हो जाएगा। वहीं कन्वेक्शन का दूसरा उदाहरण ठंड में इस्तेमाल किए जाने वाले रूम हीटर हैं। तीसरा रेडिएशन। देखिए यहाँ रेडिएशन हो रहा है, आग है ये, ये और इसको हाथ से लोग सेक रहे हैं। और यहाँ देखिए temperature है, यहाँ सूरज, सूरज है और ये घर है। इस प्रणाली में ऊष्मा बिना किसी माध्यम के एक जगह से दूसरे जगह तक स्थानांतरण की जाती है, जैसे सूरज की रोशनी और किरणों की गर्माहट बिना किसी माध्यम के पृथ्वी तक आती है, जिसे हम रेडिएशन कहते हैं। नंबर बी, temperature यानी तापमान। किसी वस्तु या पदार्थ के गर्माहट एवं ठंडी को मापने की मात्र को हम ताप यानी temperature कहते हैं। इसकी SI unit केल्विन यानी के है और सीजीएस यूनिट सेंटीग्रेड है, सेंटीग्रेड सी है। इसके अंदर हम निम्न चीज़ों को पढ़ेंगे। पहला है बॉइलिंग पॉइंट, दूसरा मेल्टिंग पॉइंट, तीसरा फ्रीजिंग पॉइंट, चौथा वेपोराइजेशन। तो पहला बॉइलिंग पॉइंट के बारे में बोलेंगे। ये देखिए, यहाँ देखिए, ये इसको हीट किया जा रहा है। वह तापमान जिससे कोई वस्तु या पदार्थ गैस के रूप में बदलना प्रारंभ कर देती है, उसे हम उस पदार्थ की बॉइलिंग पॉइंट कहते हैं। जैसे पानी की बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सी है। देखिए ये मेल्टिंग पॉइंट है नंबर टू। तो ये है, ये बर्फ़ है, ये मेल्ट करके ये गिलास में आ रही है।
वह तापमान जिससे कोई वस्तु या पदार्थ ठोस अवस्था से तरल या द्रव अवस्था में परिवर्तित होना प्रारंभ कर देती है, उसे हम उस पदार्थ का मेल्टिंग पॉइंट कहते हैं। जैसे कि बर्फ़ की मेल्टिंग पॉइंट ज़ीरो डिग्री सी है। अब देखिए फ्रीजिंग पॉइंट, ये देखिए पानी है, इसको ये फ्रीज हो गया तो ये बर्फ़ बना। वह तापमान जिस पे कोई द्रव्य तरल अवस्था से ठोस अवस्था में परिवर्तित होना प्रारंभ कर देती है, उसे हम उस पदार्थ का फ्रीजिंग पॉइंट कहते हैं। जैसे शुद्ध जल की freezing point zero degree C होती है। नंबर चार, वेपोराइजेशन। देखिए ये केटली को मैं पानी दे के गर्म कर रहे हैं तो ये वेपर निकल रहा है। ये देखिए ये बाष्प निकल रहा है जिसे वेपर कहते हैं। किसी पदार्थ को द्रव्य या तरल अवस्था में से बाष्प अथवा गैस की अवस्था में बदलने की प्रक्रिया को हम बाष्पीकरण कहते हैं। बाष्पीकरण ठंडक उत्पन्न करती है। Number C, scales of temperature, ताप, ताप के पैमाने। नंबर एक Fahrenheit scale, number two centigrade scale, number three Kelvin scale, number four four Reaumur scale. तो नंबर एक फ़ारेनहाइट स्केल के बारे में बता रहे हैं। ये देखिए ये फ़ारेनहाइट स्केल है। ब्रिटिश सिस्टम में ताप की इकाई फ़ारेनहाइट एफ यानी फ़ारेनहाइट होती है। इस स्केल में शुद्ध पानी की फ्रीजिंग पॉइंट को 32 डिग्री एफ माना जाता है और उसकी बॉइलिंग पॉइंट को 212 डिग्री एफ माना जाता है। यह स्केल को 180 बराबर भागों में बांटा जाता है और हर एक पार्ट को हम 1 डिग्री एफ कहते हैं। नंबर टू सेंटीग्रेड स्केल। तो देखिए यहाँ जीरो डिग्री, दस डिग्री सी, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ डिग्री और यहाँ फ़ारेनहाइट दिया है thirty two, fifty two, seventy two, ninety two, one hundred twelve, one hundred thirty two, one hundred fifty two, one hundred seventy two, one hundred ninety two, two hundred twelve degree F में दिया हुआ है। तो यानी यहाँ इधर दिया है डिग्री सी में और यहाँ फ़ारेनहाइट में दिया है।
मैट्रिक सिस्टम में ताप की इकाई सेंटीग्रेड यानी सी होती है। इस स्केल में शुद्ध पानी की फ्रीजिंग पॉइंट को ज़ीरो डिग्री सी और उसकी बॉइलिंग पॉइंट को हंड्रेड डिग्री सी माना जाता है। यह स्केल को 100 बराबर भागों में बांटा जाता है और हर एक पार्ट को हम वन डिग्री सी कहते हैं। अब देखिए नंबर थ्री केल्विन स्केल। ये देखिए Kelvin scale, degree F, degree C और के। इस स्केल में शुद्ध पानी की फ्रीजिंग पॉइंट को दो सौ तिहत्तर के और उसकी बॉइलिंग पॉइंट को दो सौ तीन सौ तिहत्तर के माना जाता है। यह स्केल को एक सौ बराबर भागों में बांटा जाता है और हर एक पार्ट को हम वन के कहते हैं। नंबर चार रियूमर स्केल। तो यह देखिए रियूमर स्केल दिया है। इस स्केल में शुद्ध पानी की फ्रीजिंग पॉइंट को ज़ीरो डिग्री आर और उसकी बॉइलिंग पॉइंट को 80 डिग्री आर माना जाता है। यह स्केल को 80 बराबर भागों में बांटा जाता है और हर एक पार्ट को हम वन डिग्री आर कहते हैं। देखिए सभी स्केल में अंतर, यहाँ डिग्री सी है, यहाँ डिग्री एफ है, के है और आर है। यहाँ बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर, यहाँ इसको देखिए, यहाँ हंड्रेड लिख रहा है, हंड्रेड डिग्री सी है और यहाँ twelve two hundred twelve degree F है और यहाँ three hundred seventy three K है और यहाँ six hundred seventy two R है। तो ये ह्यूमन बॉडी का temperature देखिए, माइनस यहाँ है थर्टी सेवन डिग्री सी, यहाँ है ninety eight point six degree Fahrenheit और यहाँ तीन सौ दस के है और यहाँ पाँच सौ अंठावन आर है। फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर यहाँ जीरो डिग्री सी है, यहाँ बत्तीस डिग्री एफ है फ़ारेनहाइट में और यहाँ दो सौ तिहत्तर के है और यहाँ चार सौ बिरानवे आर है। तो ये वीडियो यहीं समाप्त हो रही है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो मेरे चैनल ITI icon को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।